C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है तीसरी कक्षा के लिए ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। पहला पाठ, देखें किधर से। पृष्ठ Sankhya एक। हमारे शिक्षक ने हमें एक बार एक कार का चित्र बनाने के लिए कहा। हम सबने कार के अलग-अलग चित्र बनाए। अगले दिन बड़े मजे से हमने एक दूसरे को अपने बनाए हुए चित्र दिखाए। तभी अंशुल ने हंसना शुरू कर दिया। वो धीरज के बनाए कार के चित्र को देख रहा था। अंशुल ने कहा, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे एक बड़े बक्से में छोटा बक्सा रखा हो। फिर अंशुल ने धीरज को अपना बनाया हुआ चित्र दिखाया। दोनों ने तस्वीर तो एक ही कार की बनाई थी, लेकिन फिर भी उनके चित्र अलग-अलग दिख रहे थे। धीरज ने कहा कि उसने कार को ऊपर छत से देखा। क्या तुम्हें लगता है कि उसका बनाया हुआ ये अजीबोगरीब चित्र सही है? बच्चों, यहां पर दो चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र धीरज ने बनाया है, जो कि उसने कार को ऊपर से देखकर बनाया है। दूसरा चित्र अंशुल का बनाया हुआ है। अंशुल ने कार का चित्र साइड से देखकर बनाया है। क्या तुमने कभी चीजों को अलग-अलग तरफ से देखा है? क्या ये चारों ओर से एक जैसी लगती हैं या अलग-अलग लगती हैं? यहां पर मेज के दो चित्र दिए गए हैं, जो कि अलग-अलग से दिखाए गए हैं। किनारों से मेज कैसी दिखती है? कौन सा चित्र मेज को ऊपर से देखकर बनाया गया है? यहां कुछ चित्र बनाए गए हैं। जरा सोचो कि जब इन चीजों को ऊपर से देखेंगे तो ये कैसे दिखेंगी? यहां पर चार चित्र दिए गए हैं। ये चित्र हैं कुकर, चप्पल, तरबूज और छोटी अलमारी का। क्या ये कुछ इस तरह के दिखेंगी? यहां पर इन चारों चित्रों को ऊपर से देखकर बनाया गया है। पृष्ठ Sankhya दो। चलो कुछ काम करें। क, एक बिल्ली एक कक्षा के अंदर झांक रही है। वो कक्षा में शिक्षक या शिक्षिका को ढूंढना चाहती है। क्या तुम उसकी कुछ मदद कर सकते हो? यहां पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें बिल्ली खिड़की से बच्चों को देख रही है। ख, यहां कुछ वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं। पता लगाओ कि किस ओर से देखने पर वे ऐसी दिखेंगी। सीढ़ी, फिर सीढ़ी, मेज, कुर्सी, पेंसिल और बस। ग, कुछ चीजों को ऊपर से देखो, उनके चित्र बनाओ और अपने दोस्तों से पूछो कि वे किन चीजों के चित्र हैं। पृष्ठ Sankhya तीन। यहाँ पर दो बच्चे दिखाए गए हैं। दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। रंगोली, क्या तुमने कभी रंगोली बनाई है? मेरी दोस्त मीनाक्षी फर्श पर सुंदर डिजाइन बनाती है। मैं मीनाक्षी हूँ। मैं तमिलनाडु की रहने वाली हूँ। हम रोज सुबह फर्श पर कोलम बनाते हैं। ये बिंदुओं से बनाए जाते हैं। यहाँ पर मीनाक्षी कुछ कोलम के चित्र बना रही है। यहाँ दिए गए बिंदुओं की मदद से तुम भी रंगोली बनाने की कोशिश कर सकते हो। यहाँ रंगोली के दो चित्र दिखाए गए हैं। यहाँ पर दोनों रंगोली के आगे एक खाली जगह दी गई है। अब तुम बिंदुओं की मदद से रंगोली बनाओ। पृष्ठ Sankhya चार। तुम भी और डिजाइन बनाओ। एक, यहाँ दी गई खाली जगह में इन आकृतियों को फिर से बनाओ। यहाँ पर छह अलग-अलग प्रकार की आकृतियाँ दी गई हैं, जिनमें सीढ़ी का चित्र, कोलम का चित्र, आड़ी तिरछी रेखाओं से बनने वाला चित्र, फूल का चित्र इत्यादि हैं। अब तुम नीचे दिए गए खाली स्थान में बिंदुओं की मदद से इन चित्रों को फिर से बनाओ। पृष्ठ Sankhya पाँच। दो, बिंदुओं से अपनी पसंद की आकृतियाँ और डिजाइन बनाओ। तीन, नीचे छह अधूरे Varg और Aayat हैं। बिंदुओं को मिलाते हुए उन्हें पूरा करो। पृष्ठ Sankhya छह। चार, नीचे दिए गए बिंदुओं का इस्तेमाल करते हुए बनाओ अ, एक पतंग, ब, एक पत्ता, स, एक फूल, द, एक नाव, य, एक तारा और र, एक बर्तन। शिक्षकों के लिए निर्देश। किसी चीज को कहाँ से दिखाया गया है, चित्र उसी हिसाब से बनता है। शुरू के पन्नों में यही दिखाया गया है। किसी ठोस वस्तु के तीन आयाम होते हैं। जब उसका चित्र बनाते हैं तो उसे दो आयामों में बांधना होता है। बिंदुओं के ग्रिड पर आकृतियाँ बनाने से समरूपता की समझ विकसित होगी। समरूपता मतलब समान रूप।
चित्र को घुमाने, खिसकाने या आईने में देखने पर कैसे समरूपता दिखाई देती है, इस बात को अध्याय पांच और दस में भी लिया गया है। पृष्ठ Sankhya सात। यहां पर चित्रों की मदद से एक कहानी दी गई है। वो कहानी क्या है, आइए सुनते हैं। जैसे को तैसा। एक दिन अमीना एक चित्रकार से मिली। क्या तुम मेरा चित्र बना सकते हो? हाँ हाँ जरूर, इसके लिए मैं दो सौ रुपए लूंगा। कुछ समय बाद चित्रकार ने उसे अपना बनाया हुआ चित्र दिखाया। अमीना, ये रही तुम्हारी तस्वीर, कैसी लगी? पर ये तो आधी ही है। बाकी आधा हिस्सा भी ठीक इसी तरह का है। बस एक आईना सामने रखो और तुम्हें पूरी तस्वीर मिल जाएगी। क्या अब मुझे मेरा पैसा दोगी? अमीना ने उसे सौ रुपए का एक नोट दिया। हम्म, लेकिन ये तो दो सौ रुपए का आधा ही है। बचा हुआ आधा हिस्सा भी ठीक उसी तरह का है, इसलिए एक आईना नोट के सामने रखना और तुम्हें तुम्हारा पूरा पैसा मिल जाएगा। <laughs> पृष्ठ Sankhya आठ। चित्रकार ने कई चित्र बनाए जिसमें उसने उन चीजों के आधे हिस्से को ही बनाया। इन चित्रों के बाकी बचे हिस्सों को बनाओ और बताओ कि ये किन चीजों के चित्र हैं। इसके लिए आईने की मदद ली जा सकती है। यहां पर चित्रकार ने कुछ चित्र बनाए हुए हैं जो कि अधूरे हैं। इन्हें तुम स्वयं पूरा करो। यहां पर तीन चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र झांझे का है, दूसरा कप का और तीसरा झंडे का है। क्या हम दिए गए इन वस्तुओं के चित्र बनाते समय चित्रकार का तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं? तुम चित्रकार को ऐसी चीजों के चित्र बनाने के लिए कहो जिन्हें एक जैसे दो Barabar हिस्सों में ना बांटा जा सके, तो अब उसका आईने वाला उपाय नहीं चल पाएगा। तीन और ऐसी वस्तुओं के चित्र बनाओ जिन्हें आईने की तस्वीर की तरह दो Barabar हिस्सों में ना बांटा जा सके। पृष्ठ Sankhya नौ। आईने से पूरा होने वाला आधा हिस्सा। यहां पर कुछ आकृतियां दी गई हैं।
इन तस्वीरों को देखो। बिंदु वाली रेखा पर आईना रखकर देखने पर क्या आधा हिस्सा ऐसा ही दिखेगा जैसा कि चित्र में दिखता है? कुछ और उदाहरण दो। अब तुम यहाँ कुछ और चित्र बनाओ जिन्हें आईने के सामने देखने पर वो पूरा दिखें। शिक्षकों के लिए निर्देश। दी गई दो आयतों को बिंदु वाली रेखा एक जैसे दो हिस्सों में बांटती है, लेकिन देखिए कि ये हिस्से आईने से पूरे होने वाले आधे हिस्से की तरह नहीं हैं। पृष्ठ Sankhya 10। यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं जो इस तरह से हैं। कंघी, लिफाफा, अंक आठ, कैंची, बटन, केतली, पेंसिल, कप, मुकुट, फ्रॉक, घंटी, फ्लॉपी डिस्क, हवाई जहाज़, पाना, अंक दो, चश्मा, सूटकेस, प्रेस, छाता और दीवार घड़ी। क्या तुम यहाँ दिए गए चित्रों को बिंदुओं वाली रेखा की मदद से दो एक जैसे Barabar भागों में बांट सकते हो? पृष्ठ Sankhya 11। यहाँ पर अंग्रेज़ी वर्णमाला के कुछ अधूरे अक्षर दिए गए हैं। अंग्रेज़ी के इन अक्षरों के आधे हिस्से को देखकर उनके पूरे हिस्सों का अंदाज़ा लगा सकते हो? क्या हिंदी में भी ऐसा कोई अक्षर है? ये अधूरे अक्षर हैं ए, सी, एच, यू, बी और के। अब तुम इन अक्षरों को पूरा करो। इन अक्षरों को इस्तेमाल करके हम ऐसे शब्द भी बना सकते हैं जिन्हें दो समान भागों में बांटा जा सकता है। दिए गए शब्दों के आधे हिस्से को देखकर पूरे का अंदाज़ा लगाओ। इसी पृष्ठ के अगले भाग में कुछ और अधूरे अक्षर दिए गए हैं, जैसे H O Y how, W A X wax, C O O K E D cooked और D I C E dice. अब तुम स्वयं इन अधूरे अक्षरों को पूरा करो। पृष्ठ Sankhya 12। मुखौटा बनाना। यहाँ पर एक चींटी कह रही है,
मैं तुम्हें बिल्ली का मुखौटा बनाना बताऊँ? कागज़ का एक टुकड़ा लो। एक, इसे बीच से मोड़ो। दो, एक तरफ़ जैसा दिखाया गया है वैसा चित्र बनाओ। तीन, एक कैंची से इसे किनारे किनारे काट लो।
चार, अब इसे खोलो और आंख, नाक, मूंछ बनाओ। और पांच, इसे रंगों से भर दो और इसके पीछे एक रबड़ का छल्ला बांध दो। तुम्हारा मुखौटा तैयार है।
यहां पर इस पृष्ठ के अंतिम भाग में एक लड़की, हाथी और हिरण के मुखौटे का चित्र दिया गया है, जो आधा है। अब तुम इन दिए गए चित्रों का सहारा लेकर कुछ और मुखौटे बना सकते हो। इसी के साथ पहला पाठ Dekhe Kidhar Se यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.